पाठ पंद्रह, शब्द भंडार vocabulary. विलोम शब्द एंटोनिम्स। एक दूसरे के विपरीत अर्थ देने वाले शब्दों को विलोम शब्द या विपरीतार्थक शब्द कहते हैं। शब्द अवनति, विलोम उन्नति, अग्रज अनुज, अनाथ सनाथ, अदोष सदोष, आज कल, आविर्भाव तिरोभाव, आगमन प्रस्थान, आयात निर्यात, आरोहण अवरोहण, आरोही अवरोही, इच्छा अनिच्छा, जटिल सरल, जाड़ा गर्मी, जड़ चेतन, जेय अजेय, जीवित मृत, जय पराजय, तरल ठोस, तम आलोक, देय अदेय, दूषित स्वच्छ, कृतज्ञ कृतघ्न, कोमल कठोर, कम अधिक, क्रय विक्रय, कुपात्र सुपात्र, खरा खोटा, सुख दुख, गरीब अमीर, गंदा साफ, गुप्त प्रकट, ईमानदार बेईमान, इधर उधर, उपस्थित अनुपस्थित, उपयोगी अनुपयोगी, उदार कृपण, उन्मुख विमुख, उष्ण शीत, उत्थान पतन, उचित अनुचित, रात दिन, उदय अस्त, दुख सुख, देव दानव, धनी निर्धन, सगुण निर्गुण, हंसना रोना, हार जीत, क्षमा दंड, स्पष्ट अस्पष्ट, हर्ष विषाद, हिंसा अहिंसा, उधार, नकद, कठिन, सरल, निराकार, साकार, नूतन, पुरातन, परतंत्र, स्वतंत्र, मूक, वाचाल, राजा, रंग, वक्ता, श्रोता, सत्य, झूठ, सभ्य, असभ्य। सम। संस्कृत भाषा से ज्यों के त्यों उसी रूप में Hindi में ग्रहण किए गए शब्दों को तत्सम शब्द कहते हैं। तद्भव। संस्कृत भाषा के जिन शब्दों का रूप Hindi भाषा में परिवर्तित हो गया है उन्हें तद्भव शब्द कहते हैं। तद्भव। अनाज, तत्सम अन्न, अंधा अंध, आज अद्य, अचरज आश्चर्य, आम आम्र, आंसू अश्रु, कुआं कूप, करम कर्म, खेत क्षेत्र, गेहूं गोधूम, गांव ग्राम, गांठ ग्रंथि, चोंच चौंचू, चांद चंद्र, चमड़ा चर्म, छेद छिद्र, तीता तिक्त, दर्शन दर्शन, धर्म धर्म, धान धान्य, निठुर निष्ठुर, नेह स्नेह, पोखर पुष्कर, पत्थर प्रस्तर, घी घृत, घड़ा घट, बूंद बिंदु, मक्खी मक्षिका, मानुष मनुष्य, लोहा लौह, रात रात्रि, पाहन पाषाण, सहालक शुभ लग्न, सीख शिक्षा, जौ यव, जेठ ज्येष्ठ, जीभ जिह्वा, तप्ता तप्त। पर्यायवाची शब्द। समान अर्थ वाले शब्दों को समानार्थी या पर्यायवाची शब्द कहते हैं। शब्द अग्नि। पर्यायवाची शब्द अनल, आग, पावक, हुताशन, अमृत, सुधा, अमीय, पीयूष, सोम, आकाश, नभ, व्योम, अंबर, गगन, आँख, नेत्र, चक्षु, नयन, दृग, आनंद, हर्ष, प्रसन्नता, उल्लास, उमंग, इंद्र, देवराज, सुरेश, पुरंदर, सुरपति, इच्छा, कामना, मनोरथ, चाह, अभिलाषा, ईश्वर, भगवान, परमात्मा, प्रभु, जगदीश, कमल, पंकज, जलज, अंबुज, अरविंद, कपड़ा, पट, चीर, वसन, वस्त्र, कामदेव, मनोज, मदन, रतिपति, अनंग, कोयल, पिक, मधुबैनी, कोकिल, कोकिला, कृष्ण, श्याम, गिरधर, गोपाल, केशव, खल, दुष्ट, धूर्त, नीच, अधम, गंगा, देवनदी, सुरसरी, सुरसरिता, भगीरथी, गणेश, लंबोदर, गजानन, विनायक, गणपति, तालाब, सरोवर, ताल, तड़ाग, जलाशय, दरिद्र, निर्धन, कंगाल, रंग, गरीब, देवता, देव, सुर, अमर, अजर, नदी, सरता, तटनी, सलिला, आपगा, पक्षी, खग, विहग, विहंग, नभचर, पथिक, राही, राहगीर, यात्री, मुसाफिर, पुत्र, बेटा, आत्मज, तनय, सुत, पर्वत, शैल, गिरी, अचल, नग, भूधर, पवन, हवा, समीर, अनिल, वायु, फूल, सुमन, पुष्प, प्रसून, कुसुम, बंदर, वानर, मरकट, शाखामृग, कपि, बिजली, चपला, चंचला, तड़ित, सौदामिनी, भौरा, भ्रमर, मधुप, अली, भृंग, मोर, मयूर, कीकी, भुजंग पक्षी, मृत्यु, मौत, देहावसान, देहांत, निधन, रात, निशा, रैन, रात्रि, यामिनी। घोड़ा, अश्व, हय, तुरंग, घोटक। घर, आलय, सदन, निकेतन, गृह। चंद्रमा, चाँद, मयंक, राकेश, चंद्र। जमुना, श्यामा, कालिंदी, रविसुता, यमुना। तन, देह, काया, शरीर, वपु। सूर्य, सूरज, रवि, दिनकर, भानु। सोना, कनक, हेम, कंचन, स्वर्ण। हाथी, गज, करी, कुंजर, हस्ती। विष, गरल, हलाहल, जहर, कालकूट। विद्यालय, पाठशाला, विद्या मंदिर, स्कूल, विद्यापीठ। समुद्र, सागर, उदधि, नीरधि, सिंधु। संसार, जगत, विश्व, दुनिया। सेना, कटक, वाहिनी, फौज, चमू। सरस्वती, शारदा, हंसवाहिनी, वीणापाणि, वाणी। शत्रु, रिपु, वैरी, दुश्मन। जल, नीर, तोय, वारी, अंबु, पानी। अनेकार्थी शब्द। जिन शब्दों के एक से अधिक अर्थ होते हैं उन्हें अनेकार्थी शब्द कहते हैं।
शब्द। अज, अर्थ, बकरा, ब्रह्मा, अजन्मा, अली, भौरा, कोयल। अर्थ, धन, प्रयोजन, कारण। आम, फल विशेष, साधारण। उत्तर, एक दिशा का नाम, जवाब। कनक, सोना, धतूरा, गेहूँ। काम, कामदेव, कार्य, कर, हाथ, सूंड, टैक्स। काल, समय, यमराज, मृत्यु। खर, दुष्ट, तिनका, एक राक्षस, गधा। गुरु, शिक्षक, भारी, बृहस्पति। गौ, गाय, स्वर्ग, इंद्रिय। घन, बादल, कपूर, बड़ा हथौड़ा। धुन, लगन, गाने का एक ढंग। नाना, अनेक, माता के पिता। नाग, हाथी, सर्प। निशाचर, राक्षस, चोर, उल्लू। पानी, इज्जत, चमक, जल। पत्र, चिट्ठी, पत्ता। पक्ष, माह का आधा भाग। पंख, ओर। पतंग, पक्षी, सूर्य, फतिंगा, टिड्डी। बल, बलराम, शक्ति, सेना। मधु, शहद, शराब, बसंत। मित्र, दोस्त, सूर्य। मुद्रा, आकृति, रुपया, मुहर। रस, सार, आनंद, शरबत। वार, दिन, प्रहार। विधि, कानून, तरीका, ब्रह्मा। हंस, आत्मा, ब्रह्म। पक्षी विशेष, हरि, सर्प, मेढक, सिंह। हार, पराजय, माला, गले का आभूषण। क्षमा, माफी, सहनशीलता। वाक्यांश। अनेक शब्द जो परिचित नहीं है। एक शब्द अपरिचित।
जिसका अंत न हो, अनंत। जो प्राप्त न किया जा सके, अप्राप्य। जो खाने योग्य न हो, अखाद्य। बड़ा भाई अग्रज, छोटा भाई अनुज। जिसे देखा न जा सके, अदृश्य। जिसकी तुलना न की जा सके, अतुलनीय। किसी की हँसी उड़ाना, उपहास। जो अच्छे कुल में उत्पन्न हुआ हो, कुलीन। तेज बुद्धि वाला, कुशाग्र बुद्धि। जो छिपाने योग्य हो, गोपनीय। जानने की इच्छा, जिज्ञासा। जानने की इच्छा रखने वाला, जिज्ञासु। जो कहा न जा सके, अकथनीय। किसी कार्य में निपुण, कुशल। ईश्वर में आस्था रखने वाला, आस्तिक। ईश्वर में आस्था न रखने वाला, नास्तिक। देखने वाला, दर्शक। सुनने वाला, श्रोता। जो बोल ना सके, मूक। भविष्य में होने वाला, भावी। नीचे लिखा हुआ, निम्नलिखित। जो किसी से न डरे, निडर। रास्ता दिखाने वाला, पथ प्रदर्शक। जो दूसरे के अधीन हो, पराधीन। सप्ताह में एक बार होने वाला साप्ताहिक। महीने में एक बार होने वाला मासिक। कम खाने वाला मिताहारी। जो लोगों में प्रिय हो, लोकप्रिय। जो विष्णु की उपासना करता है, वैष्णव। जो शिव की उपासना करता है, शैव। बहुत अधिक बोलने वाला, वाचाल। सौतेली माँ, विमाता। सदा रहने वाला, शाश्वत। केवल अपना ही स्वार्थ चाहने वाला, स्वार्थी। सब कुछ जानने वाला, सर्वज्ञ। संगीत का ज्ञान रखने वाला, संगीतज्ञ। साथ साथ पढ़ने वाले छात्र, सहपाठी। जिसे क्षमा किया जा सके, क्षम्य। जिसका कोई स्वामी नाथ न हो, अनाथ। जो पढ़ा लिखा न हो, अनपढ़। जिसका विश्वास न किया जा सके, अविश्वसनीय। जिसका मूल्य न आंका जा सके, अमूल्य।
जिसकी कोई उपमा न हो, अनुपम। अपनी हत्या स्वयं करना, आत्महत्या। जिसमें विष हो, विषैला। हाथ से लिखा हुआ, हस्तलिखित। छात्रों के रहने का स्थान, छात्रावास। जो अभी अभी पैदा हुआ हो, नवजात। कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो सुनने में तो लगभग एक समान लगते हैं, किंतु उनके अर्थ भिन्न होते हैं। ऐसे शब्दों को श्रुतिसम भिन्नार्थक शब्द कहते हैं। इस प्रकार के शब्दों के अर्थ से भली भांति परिचित न होने पर अर्थ के अनर्थ होने की संभावना रहती है। नीचे इस प्रकार के शब्दों के कुछ उदाहरण दिए जा रहे हैं, इन्हें ध्यान से पढ़ो। श्रुतिसम भिन्नार्थक शब्द। श्रुतिसम शब्द अंश, कंधा, अंश, हिस्सा, भाग, अभिराम, सुंदर, अविराम, लगातार, अनिल, वायु, अनल, आग, अली, भौरा, आली, सखी, अनिष्ट, अहित, अनिष्ठ, निष्ठाहीन, अनु, पीछे, अणु, कण, अवलंब, सहारा, अविलंब, शीघ्र, अवधि, समय, अवधि, अवध की भाषा, अपकार, अहित, उपकार, भलाई, गेय, गाने योग्य, ज्ञेय, जानने योग्य, जलद, बादल, जलज, कमल, तरणी, सूर्य, तरणी, नौका, तुरंग, घोड़ा, तरंग, लहर, उपयुक्त, उचित, उपर्युक्त, ऊपर कहा गया, आदि, आरंभ, आदि, अभ्यस्त, आय, आमदनी, आयु, उम्र, अन्न, अनाज, अन्य, दूसरा, अब्ज, कमल, अब्द, बादल, आकार, आकृति, आगार, भंडार, कूल, किनारा, कुल, वंश, कली, अधखिला फूल, कली, कलयुग। कृति, रचना, कृति, रचनाकार। खाद्य, खाने योग्य। खाद, उर्वरक। दिन, दिवस। दीन, गरीब। पाहन, पत्थर। पावन, पवित्र। शूर, वीर। सुर, देवता। अंत, समाप्त। अंत्य, नीच। गृह, घर। ग्रह, सूर्य, मंगल आदि। सूत, कपास का धागा। सुत, बेटा। श्याम, काला। शाम, संध्या। दिन, दिवस। दीन, दरिद्र। निश्चित, पक्का। निश्चिंत, चिंता रहित। बाग, बगीचा। बाघ, चीता। परिमाण, मात्रा। परिणाम, नतीजा। पढ़ना, आराम करना। पढ़ना, पढ़ाई लिखाई। सामान, वस्तुएँ। समान, बराबर, जैसा। उपसर्ग। जो शब्दांश किसी शब्द के पहले जुड़ते हैं, उन्हें उपसर्ग कहते हैं। ये शब्दांश अपने आप में सार्थक नहीं होते हैं, किंतु जब ये किसी शब्द से पहले जुड़ते हैं तो उसके अर्थ में कुछ न कुछ परिवर्तन कर देते हैं। जैसे बल का अर्थ है शक्ति। यदि इसमें प्र उपसर्ग जोड़ दिया जाए तो प्रबल शब्द बनता है, जिसका अर्थ है शक्तिशाली। नीचे उपसर्ग और उनसे बनने वाले शब्द दिए जा रहे हैं, इन्हें याद करो। उपसर्ग अति शब्द अति सुंदर, अति प्रिय, अतिरिक्त, अति प्रसन्न। अप, अपकार, अपशकुन, अपमान, अपशब्द। अनु, अनुगामी, अनुचर, अनुरूप, अनुग्रह। आ, आजन्म, आक्रमण, आगमन, आपात। उप, उपस्थित, उपनाम, उपमंत्री, उपकार। प्र, प्रगति, प्रसिद्ध, प्रपौत्र, प्रकीर्ण। सु, सुकर्म, सुरूप, सुपुत्र, सुराज। अ, अज्ञान, अथाह, अनाथ, असंभव। अन, अनदेखा, अनसुना, अनपढ़, अनबन। कु, कुपुत्र, कुरूप, कुराज। परि, परिक्रमा, परिवार, परिस्थिति, परिवर्तन। वि, विदेश, विपक्ष, विशेष, विज्ञान। कम, कमजोर, कम अक्ल, कम समझ। बद, बदनाम, बदकिस्मत, बदतमीज, बदचलन। बे, बेघर, बेनाम, बेचारा, बेशक। प्रत्यय। जो शब्दांश शब्द या धातु के अंत में जोड़े जाते हैं उन्हें प्रत्यय कहते हैं। प्रत्यय के योग से शब्द या धातु यौगिक शब्द बन जाता है, जैसे सुंदर ता, सुंदरता। प्रत्यय के प्रकार। प्रत्यय दो प्रकार के होते हैं। एक, कृत प्रत्यय। जो प्रत्यय क्रिया की धातु के साथ जुड़ते हैं उन्हें कृत प्रत्यय कहते हैं। इस योग से बने यौगिक शब्दों को कृदंत शब्द कहते हैं। दो, तद्धित प्रत्यय। जो शब्द क्रिया से भिन्न अन्य शब्दों के अंत में जुड़ते हैं उन्हें तद्धित प्रत्यय कहते हैं। इस योग से बने यौगिक शब्दों को तद्धितांत शब्द कहते हैं। नीचे प्रत्यय से बने कुछ शब्द दिए जा रहे हैं, उन्हें याद करो। अना, घटना, रचना, सूचना, कल्पना। इमा, गरिमा, महिमा, रक्तिमा, लालिमा। त्व, गुरुत्व, महत्व, बंधुत्व, पुरुषत्व।
अक, पाठक, लेखक, गायक, धावक। अनीय, करणीय, पठनीय, स्मरणीय, निंदनीय। इक, धार्मिक, दैनिक, सामाजिक, पार्श्विक। ईय, ईय, राष्ट्रीय, क्षत्रिय, भारतीय, देशीय। मान, बुद्धिमान, शक्तिमान, नीतिमान, अभिमान। दार, मालदार, देनदार, हिस्सेदार, लेनदार। आवट, लिखावट, दिखावट, रुकावट, सजावट। नी, शेरनी, मोरनी, ऊँटनी, बाघनी। आई, चढ़ाई, दिखाई, कढ़ाई, सिलाई। वान, पन, बलवान, गुणवान। गवारपन, कालापन। मय, दयामय, अग्निमय, पापमय, करुणामय।